Hello guys, a very warm good morning to all of you. This channel is not only Nitish, this channel is following brother Nitish Kumar. Welcome back to Nitish Commerce Classes as well as Business Tips and Commercial Tips. दोस्तों, मैंने आप लोग के लिए क्वेश्चन नंबर वन से लेकर सेवन तक पहले ही अपलोड कर चुका था। आज मैंने क्वेश्चन नंबर एट से लेकर आगे मैंने आप लोग को बताने का कोशिश किया हूं। यह जो टॉपिक है बिजनेस एलिमेंट अर्थात व्यवसाय का तत्व, जो Jac Board में क्लास टेंथ में शामिल किया गया है एक नया पैटर्न पे, तो आप लोग के लिए बहुत ही वीडियो फ्रूटफुल होने वाला है। इसमें नोट्स अच्छे तरीके से बताया गया है। आप लोग वीडियो के अंदर बने हुए रहिएगा और चैनल में नहीं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह से फ्रूटफुल कंटेंट आप लोग को मिलती रहती है गाइज। और दोस्तों, अभी तक मेरा ब्लॉग चैनल और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका नाम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया गया है। चलते हैं दोस्तों, बिना समय को वेस्ट किए हुए हम लोग शुरुआत करते हैं। देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन तक मैंने पहले ही अपलोड कर दिया था। इसके अलावा अगर आप आ, इसका जो अकाउंटिंग जो आ, पार्ट्स है उसका वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। पहला क्वेश्चन एट बोल रहा है कि देशी तथा विदेशी विपत्र में तीन अंतर बताइए। What are the difference between indigenous and foreign आपका एक्सचेंज, क्या अंतर है? तो दोस्तों, इसमें तीन अंतर मैं आप लोग को समझाना चा, बताना चाहता हूं। पहला है भाषा के आधार पे देशी विनिमय पत्र क्या होता है। यह बिल देश की किसी भी भाषा में लिखा जा सकता है। ये जो बिल होता है ना, देश की किसी भी भाषा से लिखा जा सकता है, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो या भी व्हाटएवर जो भी आपका रिमेनिंग लैंग्वेज है उसमें लिखा जा सकता है। लेकिन विदेशी विनिमय पत्र यह बिल केवल अंग्रेजी भाषा में ही लिखा जाता है। यह था पहला अंतर। दूसरा, प्रतिलिपि मतलब फोटोकॉपी, इसका एक प्रति तैयार की जाती है, इसका एक ही प्रति तैयार की जाती है, जबकि विदेशी विनिमय पत्र की तीन प्रतियां तैयार की जाती हैं। अब तीसरा अंतर है दोस्तों, स्थान के आधार पे देशी विनिमय पत्र जो होता है इसके लेखक स्वीकर्ता दोनों ही एक ही देश के ही होते हैं, मतलब ड्रोवर और एक्सेप्टर दोनों एक ही देश के होते हैं, जबकि इसके लेखक एवं एक्सेप्टर स्वीकर्ता दोनों अलग अलग देशों के होते हैं। यही दोनों में आपका डिफरेंस है दोस्तों। तो ये था क्वेश्चन नंबर आपका सेवन का आंसर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। What do you meant by quotation letter? Quotation letter से क्या समझते हैं? देखिए दोस्तों, जब किसी व्यापारी को किसी वस्तु की पूछताछ संबंधी पत्र प्राप्त होता है, कोई भी व्यापारी को किसी वस्तु की पूछताछ संबंधी पत्र प्राप्त होता है, तो वस्तु के बारे में पूछताछ करना है, व्यापारी है, तो स्वाभाविक है कि वह उसका उत्तर भी उत्तर भी देगा, क्योंकि उसको पूछना है तो अपना भाषा में स्वाभाविक उत्तर ही देगा और अपना ही मूल सूची नमूने अथवा बानगी भेजेगा। वाणिज्य भाषा में इसी पत्र को रिक पत्र के नाम से पुकारा जाता है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे क्या कोटेशन लेटर का मतलब है ना कि कोई भी आपको पूछताछ करेगा व्यापारी वस्तु संबंधित, तो संबंधी अगर पूछताछ करेगा तो ऑटोमेटिक वो अपना जवाब ही देगा। तो इसी पत्र को हम लोग बोलते हैं दैट इज कॉल्ड कोटेशन आपका letter. Next question, question number ten है, give the name of four nationalised bank. चार आपका राष्ट्रीय बैंक का नाम बताइए। तो चार बैंक लिखा हुआ, there are four national banks, what is follows. सबसे पहले पंजाब नेशनल बैंक नाम बताया, दूसरा इंडियन बैंक हो गया, तीसरा भारतीय state bank, state bank of India हो गया, चौथा केनरा बैंक। तो ये था क्वेश्चन टेन का आंसर दोस्तों। दोस्तों अगर आप पीछे वाला वीडियो अर्थात क्लास टेंथ का जो अकाउंट्स का पार्ट्स है ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव, मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं। अगर आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके वन बाय वन करके एंजॉय कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ मैथ का आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैंने अपलोड किया हूं, अगर आप नहीं देखे तो वहां पे जाके एंजॉय कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। इसके साथ ही साथ आप ब्लॉग चैनल में ज्वाइन कीजिए, जहां पे मैं अपना लैब का सारा एक्सपीरियंस मैं वहां पे शेयर किया करता हूं। तो ठीक है दोस्तों, इस चैनल से जुड़े रहने के लिए और अपना समय सुपित करने के लिए हृदयपूर्वक धन्यवाद। जो बची हुई है दोस्तों उनको वीडियो आपका नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को अपलोड कर दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, बाय।